आप जानते हैं हमारे spiritual grandfather प्रॉफट टीबी ओश्य संसार में नहीं रहे हालिलोई या Bible में लिखे है जब एक दर्मी एक संसार से जाता है तो उसके लिए वो बला रहता है क्योंकि स्वर्ग में खुशिया मनाईया जाती है जब एक दर्मी संसार से जाता है वे बली बात है और जब एक पापी संसार से जाता है तो हम देखते के Bible में कि उसने हमें तरस आता है कि इसने प्रमिश्य के नाम को नहीं जाना पर Bible में जो दर्मी है वो प्रमिश्य के हाथों में हालिलोई है वो स्रक्षित है वो स्वर्ग मे हालिलुई है, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं कि वह ऐसे प्रभू के दास है पूरे वर्ल्ड में जो सबसे ज़्यादा जिस मिस्टी को लोग देखते थे, मिलियन्स सब्सक्राइब थे, टीवी के दौरा लोग सुनते थे, और ऐसी उनकी मिस्टी थी, कि लोग ऐसा कहते उनको बस यह लगता है, कि हम बहाँ पर बस पहुंच जाएं, हम हील हो जाएंगे, ऐसी मिलिश्टी थे उनकी, कि हम बहाँ पर पहुंच जाएं बस, इस व्यक्ति को ले जाएं बहाँ पर, बस यह हील है, खालिलुई है, और सेम, जो यिशुम सी सिवा करते थे, बाइबल म दुस्तना चांदे हैं, प्रभू इशुम सी देवारे, ठीक है, जैसे ही भी लेंग्वेज में बताते होंगे, अच्छा कोई बिमार है, इशुम सी चंगा करने वाला परमेशर है, चंगे हो जाओ, आगे, आगे, कोई भी मिमारी लेका, प्रेटों के काम में तो लेका, वो सेम उनकी हिलिंग कैसी होती थी, लाइन में लोग होते थे, बीलचेर में, हात रखा, नो लॉंग प्रेर, हात रखा बस, हील, चल पड़ते थे, पंप लगे हुए, शिकंजे लगे हुए, बेल्टे लगे हात रखे हील, बिस्तर पर लेटे हुए हात रखे हील, रास्ते में वो church में आ रहे होते हैं लोग लंगडों को ऐसे जो cripple होते जो बिखारी होते जनकी टांगे पूरी ऐसे जान ही नहीं होती बिलकुल polio रख लो ऐसे लोगंके बीच में वो ऐसे ऐसे पैर रक्ने उनके चल जाते थे उनके पैर पर बस behilled बस वो चले जाते थे और पीशे लोग वो चल के उनके पीशे चले आते थे हालिलोई आप देख सकते हैं इमैन्यूल टीवी यूट्यूब पर हालिलोई है ऐसी मिनिस्टी ऐसे अद्बूत काम हालिलोई है कुरूसर्ज में कमांड करते हैं सबी स्टेडियम से उपर उपर से दुष्ट आत्मा निकल के बाहर निचे आ जाते हैं उल्टी बात करते हैं खतरनाक से खतरनाक पर शैतान है कुछ नी पर जो उनके रूप बनाते थे शैतान और ऐसे शैतान दुष्ट आत्मा निकलती थी कोई टिक नी पाती दुष्ट आत्मा फाइट करते हैं आओ टच कर कि टच कर तू मुझे मैं इश्यू के नाम से आत्मा डरती थी कामती थी और लोग क्रूसर में जब वो गोशना करते थे तो बो ऐसे ही बील चेर से वो कहते थे बस उठो और लोग बील चेरों से खड़े हो जाते थे बड़े बड़े ऑक्सिजन स्लेंडर उनके थे वो शोट सांस लेना शुरू करते थे तुरंत हाले लोई है बिस्तरों से खड़े हो जाते थे क्रूसर में एक लड़की की ऐसे पूरी टांग ऐसे जो पूरी प्लेट्स पड़ी हो थी एक शिकंजा लगा हुआ था क्रूसर में अच्छानक शोटी बच्ची और उन्हें उतारी और ब दोहे से बांदी हुई थी वो, आलेलुए शिकंजे से बहुत सर जितना बोलूं बो कम है, आलेलुए तुरंत बस ही हाथ रखते जा रहे, लोग जंगे होते जा रहे इतनी बड़ी मिनिस्ट्री आलेलुए और जब उन्हें सेवा शुरू की बहुत सारी प्रब्लम्स कुछ लोगों में उने शुरू कुई, कोई टेंट नहीं होता था उनके पास, बारिश आदी थी, चर्च में बारिश आ जाती थी, खुद वो कई वक्त पानी निकालते होते थे, खुब चर्च के वो गटर साफ करते थे, इतने हमबल men of God, खुद वो चर्च के गटर साफ करते थे, टॉइलर्स साफ करते हैं, टॉइलर्स दोते थे, खुद लोगों को राशन देते थे, खुद लोगों के लिए चैरिटी करते थे, लोगों के गर बनाते थे, गर गर जाके, जो ओल्ड एज हैं, जो बिद्व हैं, जो अनाथ हैं, जिनके जो कुड़ा कुड़े में कुड़ा कुड़े में खाना डूंड के खाते हैं उनको चर्च में बलाके उन्हें वो देते हैं लोग चर्च जिनके बाद बील चेर नहीं है लंगड़े उनको चर्च में बलाके बील चेर हजारों 1000 ऐसे उन्हें बिलचेरर बांटे थे राशन बांटे थे गहीं भी कोई बिबत हो जहे बहाँ पर इत्ना कारे इतना बड़ा कारे उन्का सेवक का सेवा का का बहुत सारी रुकावटि. शेटानने अटैक किये लोगों ने अटैक किये मिश्टी को रोकने के पर वो और बढ़ते के और बढ़ते के ओर बढ़ते के हालिलो ही हलिलोई इस अंसार में और प्रभु का थैंक्स करता हूं कि जिनों ने बहुत सारे लोग शुरुआत करते सेव कई पर एंड अच्छा नहीं कर पाते हैं उनका जितना टाइम था इस अंसार में लिखा है समय इंसान का समय पूरा हो जाता है और हिसके है समय पूरा हो चुका है हलिलोई है समय पूरा हो चुका है Simple कोई बीमारी नहीं Normal death Church service complete की partners meeting की लोग को heal की है Normal कोई बीमारी नहीं ठोड़ा समय rest में गय अगली meeting थी बैठे उनकी wife चलेगे केते तम चलो मैं आ रहा हूं और चेर पर ही बैठे बैठे बाजबाँ पर बैठे और वो चले गे परमिश्यों के पास हालिलोईया ऐसे लगता था कि वो बैठे हुए हालिलोईया अभी जब उनने जाके देखा और वो परमिश्यों के पास चले गे हालिलोईया हनोक ने परमिश्य को परसंद किया पर बोजिंदा उठा लिया गया कई लोगों को परमिश्य और ये मौत परमिश्य के जाना परमिश्य के हाथ में क्योंकि बाइबल में लिखा है हमारे लिए जो हजारों दिन है परमिश्य की निगा में वो सिर्फ एक दिन है परमेश्य की निगा में पूँ इतना स्पीड में काम करता है देखो हर इतने लोग हैं आप सबको देख रहा है आपके हर एक के बाल भी गिने इतना बुद्धी मान परमेश्य है तो उसकी निगा में जे असी सौ साल हालेलुई है तो उसकी निगा में ये उमर, उसकी निगा में हमारे ये हजारों साल उसकी निगा में एक एक दिन है, हालिलूई है और वो परमेशन और उन दिनों में परमेशन अपनी लोगों के जीन में परमेशन नों से बहुत अच्छी सेवकाई ली और सेवा के कारे को पूर के सबसे बड़ी काम कि उन्होंने जो सेवा की शुरवाद की और अच्छे एक्जामपल बने आज पता है हम जोग सेवकाई कर रहे हैं उन्हीं को देखकर कर रहे हमारे स्पिर्चल फादर को स्पिर्चल ग्रेंट फादर को देखके हम कर रहे हैं हलिलोईया मैं कह सकता हूं कि हर एक ने अच्छी शरुभाद की और एंड तक faithful रहे परमेशक न गवर्चल के साथ लोगों के साथ उन adhere हैं एंड तक बो सात रहे हालिलोी यह एंड तक बो हंबल रहे एंड तक उन्होंने कमन नहीं कियaa एंड तक बो वही प्राफिय टीवी और शरय जो पहले थे उनका प्रेम और बड़ा ही होगा उनकी हंबलनस लोगों के लिए केर सारी जिन्दगी उन्होंने लोगों की केर में विद्वाओं की आनाथों की क्रिपल्स की बिमारों की चंग्याई में और दुखी लोगों की कह सकते हैं दिन राद जाक के सारी जिंदगी उन लोगों के लिए निकाल दी हालिलोई है पूरी केर में हालिलोई है और सबसे ज़्यादा फास्टिंग रखने वाले बहुत उपवास रखते बूखे रखना अपने आपको हल लोग परमेशे के साथ सबसे बड़ा उनका काम था जो एक आदत थी परमेशे की हजूरी को पहला इस्तान देना उनकी सबसे बड़ी आदत थी इसलिए उनकी जिनमें सब सबसे बड़ा अभी शेक पाया जा रहा जो मैं आपको बता रहा हूँ बार बार बो पहाड पर जाते थे और जिसा मुसा पहाड पर जाता था और वो प्रभू से बाते करते थे पूरे वर्ड के लिए बहुष्वानी बरते थे कोरोना के लिए सब चीजों के लिए पूरे तो अगली बली बात कि वो ऐसे prabhu के जो अभिशिक दास जिनकी बात कर रहा हुं मैं इस बात के ली प्रबू को धन्य बात करता हूं कि वो मेरे spiritual grand father है मेरे आत्मिक पिता जी की आत्मिक पिता जी है तो वो इस बात के लिए पर बहुत thanks करता हूं कि ऐसे great man of God प्रबू ने हमें दी है हालिलोई यह और आप जितने मुझे देख रहे हैं आप इस जनरेशन में आप इस स्पिर्चुल फैंबली हो में से हैं और सोचो आप कितने ब्लेस हैं हालिलोई और और बड़ी बात वो गए नहीं है कह सकते हो उनके चेले उनके लोग इतनी मिस्टियां खड़ी उनकी उनकी व्राँचे खड़ी हैं, जैसे Paulos, Klusi के लिए की किलीसियां, थिसनों लिकियों की, लग-लग कलीसियां थी, ऐसे उनके बहुत सारे ब्राँचे खड़ी हैं, उनके स्पिर्चु संस खड़े हुए, उनकी ब्राँचे खड़ी हुए हैं, अब इसे टाइम में अब उनकी चर्च की लोग हीलिंग करते थे बीते दिनों में उनने इंडिया के लिए प्रात्ना की करोना वाइरिस के जितने भी लोग थे हॉस्पिटलों में उन तरंत लोग चंगे हुए करोना वाइरस वो वीडियोज मिली, मैंने यूट्यूब में मुझे दिखी, उनकी वीडियोज देखी, मैंने, तो मुझे देखके महरान हुआ, कि आज के टाइम में, पुराने टाइम में था सुना चमतकार ऐसे होते थे, कि आज दुनिया के टाइम में भी ऐसे चमतकार हो सकते, कि हाथ हाथ रखा, बच्चपन का बहरा सुनने लगा, हाथ रखा. हाथ लखा, मुर्द मुर्दे जिन्दे किये उन्हें. मुर्दे पर ऐसे लेट जाते थे, मुर्दिन जिन्दे हो जाते थे, हालिलूई है. और एक एक निए उनकी चर्चों में लोग मुर्दों को लेकर आते थे, सर्वर चलती समय, हलिलुई है, मुर्दों को उन्होंने जिन्दा किया अपनी लाइक में, हमने सुझा जब देखा तो हमारा फेत बना, और देखकर आया कि हमें भी ऐसे बढ़ना है, हमें भी ऐसे कामो और होलिनस के बाए ऐसे प्रीच नहीं थे, ऐसी शिक्षा ही नहीं थी, जो मिनिश्टी में जैनून बनना, चरितर के विशे में परचार, पवितरताई के विशे में परचार, अभी शेक और स्चामरचिन और चमतकारों के विशे में परचार, यह पंजाब में बारत में ब बीचे अपने स्पिचल फादर की नीचे होके बढ़ रहें, सोचो एक प्रभू के दास ने कितने दासों को खड़ा कर दिये, अभी भी उनके सेवा कह सकते हो, उनकी सेवा कम नहीं हुए और बढ़ेगी, हालेलोही है, आपने उनकी चर्च को, उनकी फैमिली को, उनकी बेर में रकना है, हालेलोही है, क्योंकि वावत बड़ा कारे हे ह้ आगे हालेलोही है, जो समभालने है, तो परमेशों ने बहुत अच्छा कारे है, लोग आपको निकालते हैं, आपको पता है, अगर वो वीडीयो में यह सीजें ना दिखाते हैं, कहीं व controversy में की वीडीयोह क कारें को करना है हमें भी ऐसे लोगं के बीच में रहना है हमें भी ऐसे हंबल बनना है हमें भी ऐसे गुड करेक्टर रहना है हमें भी ऐसे पवितरताई में रहना है हमें भी ऐसे रोज्जो प्रात्न प्रभू के साथ ज्यादा समय बिताना है जिस तरह वो बिताते वो पहाड के लिए तो हमें भी उनके साथ ऐसे ऐसे हमें चलना है तो हमें एग्जम्पल मिलनी। करफ़ में हमेश इस कारें करते हैं आप इस मिस्षी में बहोंते हैं कई काम आप देखते हैं 跟我 जान पा रहे हैं कि दिखाने से, अगर वो कारे लोग देख रहे हैं, तो हमें एक्जमपल बनना है दूसरों के लिए, जब आप देखते हैं, तो आपको भी अंदर आता है कि हमने भी ऐसे कारेों में बढ़ना है जैसे बोथ थे, हालिलोई है हम जब देखते हैं तो हमें पता चलता है कि कैसे हमें परमिश्य के कारे को करना हम बाइबल में देखते हैं नभीों को देखते हैं जीशमसी को देखते हैं आज के दासों को देखते हैं हालेलोई तो इसलिए बहुत सारे अद्बूत काम उन्होंने की है हालेलोई अगर उन्ह लोग सेवकों के खिलाब बोलते हैं, उनकी नाइंटिंग के खिलाब बोलते हैं, आज जब उन्हें बढ़ता हैं, उनकी चर्चों को बनते हैं, उनकी ब्लैसिंग को देखते हैं, लोग भूल जाते हैं, यह आए कहां से हैं, हलिलोईया, जब आप एक सेवक बनेंगे, आप से लिए उनकी life कैसे उनकी save कई में बड़ी उसका कारण आप भी अगर ऐसे अभी शेक को पाना चाते हैं आप भी उबवास में प्रात्ना में बढ़े हालिलूई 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 हा तो उस चीजों को हमने अपनी life में देखा और लागू किया हालिलूई हा तो इसी तरह हम ने परमिश्यो के राज्चे को बढ़ने में साथ देना हालिलूई हा एक हफ़ता पहले एक हफ़ता पहले जब परमिश्यो के दास प्रॉफिट टीवियो शो हमारे बीच में नहीं रहे लगबग एक हफ़ता पहले spirit ने मुझे अंदर से आया मतलब कैसा तो holy spirit की आवाज आ मैं उनकी वीडियो को आउन करूं उनके चैनल को ओपन करूं हालिलूई है और जब मेरे अंदर आया spirit के दोरा जी चीज आई ही मैं आपको बताता हूं कैसे प्रभू जब आप किसे spiritual father के साथ grand father के साथ एक आत्मी ministry के साथ जुड़े होते हैं तो आपका उसके साथ connection रहता है हालिलूई है आप भी उसके एक हिस्सा रहते हो तो जब मैं प्रेयर कर रहा हूं और प्रभू ने मुझे अगवाही किया कि मैं इम्मैनूल टीवन ओपन करूं और जब मैं उनके चैनल को ढूंड रहा हूं तो फिर मैंने उनकी कुछ वीडियो को मैंने ओपन करना शुरू क और मैंने उस प्रेयर पॉइंट्स को रसीव किया और जब लगातर हम प्रातना कर रहे हैं प्रातना कर रहे हैं रोज की प्रेयर में उन्हें याद कर रहे हैं देखो कैसे प्रभू ने अपने जो दासों प्रभू के मुझे नहीं पता देखो मैं पिशल बीतो दिनों मैं को प्रेयर पॉइंट मिले जो प्रेयर पॉइंट उनकी औरसे मुझे मिले और मैंने उनके लिए प्रातना करने शरकिर डेली उन विशो के लिए हमने प्रातना करनी शुरू कि और जीजदिन बोई संसार से जा चुके हैं मैं आपको बताओं कि सुबे हम प्रेयर कर रहे थे और प्रातना कर रहे थे प्रातना करने के बाद हमने आमिन किया और उसके बाद बरकत का कल्मा बोला प्रप अचानक से हमें फिर से स्पिरिट में आया कि उनके लिए प्रात्ना आज नहीं की कि उनकी मिश्ची के लिए उनके लिए आज प्रात्ना नहीं की तो हमने आमिन करने के बार फिर से प्रभुजी तेरे दास के लिए सिवक के लिए प्रात्ना करते हैं उनकी मिश्ची के लिए उनकी मिश्ची के लिए हम फिर से प्रातना करते हैं उस सुबह ये प्रेयर कर रहे हैं और पुलपड में आने से पहले अचानक हम टेस्टमनियों को देख रहे हैं और प्रमिश्व की दासरी को वो मैसेज यूट्यूब फेस्बुक में शो हुआ कि सोचो जिनको एक हफ़ता पहले हम डेली देख रहे हैं डेली प्रेयर कर रहे हैं और ऐसा मैसेज मिले कि आज वो इस अंसार में नहीं रहे पहले तो मैं जिकीन नहीं है मैं सुन हो गया संडे पुलपड में मैं आपके सामने तो था क्योंकि सेवा का काम समय है हमें सब कुछ बूलाना पड़ा मैं सुन हो गया अंदर से और सेवा के टाइम मैं आपकी वो मीटिंग आया सब प्रभू के क्यों की परचार करना सेवा के काम को हम रोक नहीं सकते उसको हमने की या प्रभू का ही काम था वो हलिलुईया तो उसको करते रहे हैं और रात शाम को जब आप जहां से जाहरे हैं और फिर से उन चीज़ों को देख रहे हैं और दीरे दीरे फिरे मालूम चल रहा है सब कुछ कैसे हुआ किस तरह हुआ हुआ हलिलुईया पर प्रमेश्य की जोजना बली है हलिलुईया तो परमेश्य ने अपने महमा में उन्हें बुला लिया है आज सुर्ग आनंद कर रहा है खुशियां मना रहा है हलिलुईया और हम भी अब सेवा के कारे को उसी तरह सेवकाई करते रहेंगे आगे बढ़ते रहेंगे कि आप अपनी जिंदगी को समर्पित करेंगे सेवा करने के लिए तब तक आप अपने आपको एक कोच्छन करना प्रिशन करना आज ही से मैं आपसे पूछना चाता हूँ कि आपने जब येश्य को जीवन दिया आपने बबतिस्मा लिया उसके बाद आप एक मसीह विश्वाशी हो जा एक मसीह चेले हो क्या आप एक विश्वाशी हो जा एक डिसाइपल एक चेले हो प्रभू के तो मैं आपको बताऊंगा अगर आप बिलीवर हो तो आपकी लाइब, बलीवर की तरह हैं आपकी लाइब में पावर रहती है दुष्ट आत्मा के खिलाब बेमारियों के खिलाब, परस्तितियों के खिलाब पर अगर आप डिसाइपल हो, चेले हो प्रभू के तो चेले को जो अथारिटी, जो पावर परमेश्वर देता है, तो बहुँ आपकी जिंदगियों में आती है, तो प्रभू बहुत बलेस्ट करें, आओ हम सब उनकी मिनिस्टी के लिए उनकी फैमिलियों के लिए सब जन परातना करें, आओ उपने हांकों को बंद करें दीन होके सरशक्तिमान पिता परमेश्वर हे पिता परमेश्वर, जब एक दर्मी मरता है जाता है संसार से, सोता है संसार में, स्वर्ग में तो खुशी मनाई जाते क्योंकि जीवन और मृतियों तेरे हाथों में है पर जो करीब रहे होते हैं दुख तो होता है परमेश्वर, परविश्वाश है कि एक दिन हम स्वर्ग में मिलने वाले हैं प्रभू. हे पिता परमिश्वर प्रातना करते हैं पिता परमिश्वर पूरी उनकी चर्च के सभी लोग जो अभी पिता हम जानते कि फादर की क्या एमियत होती क्योंकि मेरे स्पिर्चल फादर है पिता हमें पता अपने spiritual father के बिना मुश्च भी नहीं है क्योंकि उनके द्वारा तु हमसे बात करते है और तेरे बिना तरी पवितर आत्मा के बिना मुश्च भी नहीं कर सकते है तेरा पवितर आत्मा हमारे अग्वे के द्वारा बातें करता है हम एक mentor की जिन्दगी को जानते हैं हम एक अग्वे की लाइफ को जानते हैं कि अग्वे के बिना पिता कैसी लाइफ हो जाती है पिता परमेश्व बहुत सारे उनके पिता परमेश्व चर्च की लोग है जिनका फिर्दे टूटा हुआ है मन टूटा हुआ पिता परमेश्व पर तेरे वचनों से वो अनंदीते हैं पिता परमेश्व परातना करते हैं सब बेतरी शांती मांगते हैं पिता परमेश्व है पिता परमेश्व हमें जब स्पिर्चल फादर को खोते हैं पिता तब तक उनकी कदर कई लोग संसार में सिवकाईयों के साथ जुड़े हैं उनको अपने अगवे की एहमियत नहीं मालूम होती पर अगवा पुराने ने में जब नयाई मर जाता था तो लोग फिर से पाप में चले जाते थे आत्मा में कमजोर होते थे फिर से प्रबु किसे नयाई को अगवे को चुनता था और फिर से वो मन फिराते थे उनके परचारों के दोरा सच में पिता परमेश्यों अगवे के बिना पिता परमेश्यों पिता परमेश्यों प्रात्ना करते हैं पर तेरा हम जानते हैं जिस सुब काम को तुने अरंब किया वो पूरा होता है। तेरे वर्दान अटल है, तरी भुलाट अटल है, वो पीडियों थर पीडियों आगे बढ़ते रहेगी पिता प्रमेश्वाइं। पिता तरी दासी के साथ तेरा आत्मा हो, पिता प्रमेश्वाइं। लेंड मदर जी के साथ तेरा आत्मा हो पिता परमिश्वा, तरी हुजूरी हो पिता परमिश्वा, सब के ओपर तरी दया और सिवकाई इसी तरह बढ़ती जाए, और उठती जाए, और बढ़ती जाए, और बढ़ती जाए, और बढ़ती जाए, हम हमबल करते हैं पिता अम में भी पिता ऐसे ही बनाएं पिता हम पर भी तरी ऐसे किरपा हो सब पर तरी किरपा हो पिता तीरा प्रेम प्रभू यूश्वशव आपका फ़जल पुछ्वछ प्हुतरा आपके सहे बागटाइश इसी तरह सब दास दासियों के साथ सब सेपों के साथ तेरी श्रक्षा, तेरी सहभागेता तेरी सहाईता, तेरा स्पर्ष इसी तरह बना रहे इश्यो के नामे मागते हैं आमेन